Hare Krishna, Shreemad Bhagavad Gita, Chapter 6, Texts 20, 21, 22, and 23 Bhagawan Sri Krishna के मुखारविन से निकले हुए इन, अमरित मैं शब्तों को मेरे साथ साथ बचारन करने का प्रियास कीजिए Bhagawan कहते है यत्रो परमती चित्तं, निरुथं योगसिवया यत्र जैवात्मनात्मान, पश्यन्यास्मनितुष्यती सुखंबात्यंदिकं यत्तत, गुद्धिकाहं मतींद्रियं वेति यत्र नचैवायं, स्थित शलति तत्वतह, यम्लत्थ्वाच्यापरम्लाभं, मन्यति नाधिकंततह यस्मिन्स्थितोन दुखेन, गुरणापी विचाल्यते, तम् विध्यास्थुखसैयोंग, वियोग, योगसोंगितं यत्रो परमती चित्तं, निरुथ्थं, योगसेवया, यत्र जैवात्मनात्मानं, पश्यनात्मनिकुष्यती, सुखं मात्यंतिकं यत्त, बुद्धिक्राह्यं मतिंद्रियं, वित्यत्त नचैवायं, स्थितैश्यलति तत्वतह, यम्लप्थ्वाचापरम्लाभं, मन्यति नाधिकंततह, यत्निन्स्तितोन दुखेन, गुरुणापी विचाल्यते, तम् विध्याद्धुकसैयोग, वियोग, योगसोंगितं, यत्रो परमती चित्तं, निरुथ्थं, योगसेवया, यत्र चैवात्मनात्मानं, पश्यन्नात्मनितुष्यते, सुखं मात्यंतिकं यत्त, बुद्धिक्राह्यं मतिंद्रियं, विध्यत्रन चैवायं, स्थितैश्यलति तत्वतह, यम्लप्थ्वाचापरम्लाभं, मन्यते नाधिकं ततह, यस्मिन्स्तितो नदुख्येन, गुरुणापी विचाल्यते, तम् विध्यात्युख सैयोग, वियोग, योगसोंगितं, यत्रो परमती चित्तं, निरुथ्थं योगसेवया, यत्रचैवात्मनात्मानं, पश्यन्नात्मनितुष्यति, सुखं माध्यंतिकं यत्त, बुद्धिक्राह्यं अधिंद्रियं, विध्यत्रनचैवायं, स्टतश्यलति तत्वतह, यम्लप्थ्वाचापरं लाभं, मन्यतिनाधिकं ततह, यस्मेंस्थितोन दुखेन, गुरुणापी विचाल्यते, तम विध्यात्युखसैयोग, वियोगं, वियोगसोंगितं, यत्रो परमतिचितं, निरुथ्थं योगसिवया, यत्रचैवात्मनात्मानं, पश्यनात्मनितुष्यति, सुखं आत्यंतिकं यत्त, बुद्धिक्राह्यं अतिन्रियं, विध्यत्रनचैवायं, स्टितर्श्यलति तत्वतह, यम्लक्त्वाचापरं लाभं, मन्यते नाधिकं ततह, यस्मिन्च्टितोन दुखेन, गुरणापी विचाल्यते, तम् विध्यत्वकसैयोग, वियोगं, योगसोंगितं, यत्रो परमतिचित्तं, निरुथ्थं, योगसेवया, यत्रचैवात्मनात्मानं, पश्यन्नात्मनितुष्यति, सुखं माध्यं तिकं यत्त, बुद्धिकाहं अतिन्रियं, विध्यत्रन जैवायं, स्थितर्शलति तत्वतह, यम्लब्ध्वाचापरं लाभं, मन्यते नाधिकं ततह, यस्मिन्स्थितोन दुखेन, गुरणापी विचाल्यते, तम विध्यातुक सैयोग, वियोगं योगसोंगितं, यत्रो परमती चित्तं, निरुथ्थं, योगसेवया, यत्रचैवात्मनास्मानं, पश्यन्नात्मनितुष्यती, सुखं मात्यंतिकं यत्त, बुद्धिक्रायं मतिंद्रयं, विध्यत्र नजैवायं, स्थित्ष्यलतितत्वतह, यम्लक्थ्वाचा परमलाभं, मन्यते नाधिकं ततह, यस्मिन्स्ते तो नदुखिये न, गुरुणापी विचाल्यते, तम विध्यातुखसैं योग, वियोगं योगसों गितंग, शब्तों का अर्ट, यत्रो परमती चित्तम निरुद्धम योगसेवया, यत्रो अर्था जिस अवस्था में उपरमती, देव्य सुखी अनुबोती के कारण बंद हो जाती, क्या चित्तम, मानसिक गति विध्या, निरुद्धम योगसेवया, निरुद्धम मतलब पदार से निव्रती, जो बहुते पदार्थ हैं, उस निव्रती योगसेवया, योग के अभ्यास के द्वारा, यत्र, चैवात्मन आत्मनम, यत्र, जिसमें च, भी, एव, निश्चेही, आत्मना, यानि विशुद्धमन से, आत्मनम, यानि आत्मा की पश्यन, स्थिती का अनुभव करते हुए, आत्मनी तुश्यती, यानि अपने आप में ही संतुष्ट हो जाता है, सुखम आत्यंतिकम यत्त, सुखम मतलब सुख आत्यंतिकम मतलब परम यत्त, वो जो बुद्धी ग्राहियं, बुद्धी से ग्राहियं, यानि ग्राणियं, अतिंद्रियम डिव्य इंद्रियों डिव्य है न वो वेति जानता है यत्र मना जिसमें न कभी नहीं चभी एवनिष्चे ही अयम यह इस्थित चलती हटता है तत्व सत्व से यम जिसको लब्ध्वा प्राप्त करके चय तत्था अपरम अन्य कोई लाभम लाब मन्यते मानता है न कभी नहीं अधिकम अधिक अतह उससे यस्मिन स्थित हा जिसमें स्थित होकर न दुखे न कभी नहीं दुखों से गुणापी अत्यंत कठिन होने पर भी विचाल यते विचलायमान नहीं होता तम विध्याद उसको जानो दुख साई योग बहुतिक संसक से उत्वन दुख वियोगम उन मूलन को योग साउंगे तम योग समाधी कहलाने वाला अनुवाद सिद्धी की अवस्था में जिसे समाधी कहते हैं मनुष्य का मन योग अभ्यास के द्वारा भावतिक मानसिक क्रियाओं से पूरण तया संयमित हो जाता है इस सिद्धी की विशेशताया है कि मनुष्य शुद्ध मन से अपने खोद देख सकता है और अपने आप में आनंद उठा सकता है उस आनंद में इस्थिति में वह दिव्य इंद्रियों द्वारा असीम दिव्य सुख में इस्थित रहता है इस प्रकार स्थापित मनुष्य कभी सक्त्यक के विपत्थ नहीं होता और इस सुख की प्राप्ती हो जाने पर वह इससे बड़ा कोई दूसरा लाप्त नहीं मानता एसी स्थिति को पाकर मनुष्य बड़ी से बड़ी कटनाई में भी विचलित नहीं होता यहने संदेह बावतिक संसर्ग से उत्पन होने वाले समस्थ दुखों से वास्तविक मुक्ती है तात्तरिय श्रीला प्रवपाद श्रीला प्रवपाद की जह हो श्रीला प्रवपाद जी कहते हैं योग अभ्यास से मनुष्य भावतिक दारणाओं से क्रम शह विरक्त हो जाता है यह योग का प्रमुक लक्षन है इसके बाद वह समाधी में इस्तित हो जाता है जिसका अर्थिया होता है कि दिव्यमन तथा बुद्धी के द्वारा योगी अपने आपको परमात्मा समझने का भ्रम ना करके परमात्मा की अनुभूति करता है योगा प्यास बहुत कुछ पतंजली की पदती पर आधारत है कुछ अप्रमानिक भाश्यकर जीव आत्मा तथा परमात्मा में बेद स्थापित करने का प्रियास करते हैं और अद्वईतवादी इसे ही मुक्ति मानते हैं किन्तु वे पतंजली की योग पदती के वास्तविक प्रियोजन को नहीं जानते पतंजली पदती में दिव्यानंद को स्विकार किया गया है किन्तु अद्वईतवादी इस दिव्यानंद को स्विकार नहीं करते क्योंकि उन्हें भ्रह्म है कि इस से कहीं उनके अध्वाईतवाद में भादान इस्तापित हो जाए अध्वाईतवादी ज्ञान तथा ज्याता के द्वेत को नहीं मानते किन्तु इस लोक में दिव्य इंद्रियों द्वारा अनुभूत दिव्य आनंद को स्वीकार किया गया है इसकी पुष्टी योग पद्धति के विख्यात आपतंजली मुनी ने भी की है योग सुत्र में 3.34 महर्शी कहते है पुरुशाथ शुन्यानाम गुणानाम प्रतिप्रासवः केवल्यम सरूप प्रतिष्ठा वाचिति शक्ति रदिव अर्था यह चित्शक्ति या अंतरंगा शक्ति दिव्य है पुरुशाथ का तात्परिय धर्व अर्थ काम तथा अंत में परब्रहम से तदात्मे या मौक्ष है अद्वैत वादी परब्रहम से इस तदात्मे को केवल्यम कहते है किन्तु पतंजली के अनुसार केवल्यम वह अंतरंगा या दिव्य शक्ति है जिसे जीव आत्मा अपनी स्वाभाविक इस्तिती से अवगत होता है भगवान चेतन्य की शप्तों में यह अवस्था चेतो दर्पण मार्षनम अथात मन रुपी मलिन दर्पण का मार्जन अथा शुद्धी है यह मार्जन वास्तों में मुक्ति या भव महादावासी निर्वापणम है प्रारंविक निर्वाण सिद्धान्त भी इस नियम के समान है श्रीमत भागवत में 2.6 में इसे स्वरूपेन व्यवस्थित कहा गया है श्रीमत भगवत कीता में के इस लोप में भी इसी की पुष्टी हुई है निर्वाण के बाद आध्यात्मिक कार्यक लापों की या भगवत भक्ति की अभिव्यक्ति होती है जिसे कृष्ण भावनाम्रित कहते हैं भागवत की शप्तों में स्वरूपेन व्यवस्थिता जीव आत्मा का वास्तरिक जीवन यही है भावतिक दोशर से आध्यात्मिक सीवन के कलमश्युक्त होने की आवशक्ता माया है इस भावतिक दोशर से मुक्ति का अभिप्राय जीव आत्मा की मूल दिव्य इस्थिति का विनाश नहीं है पतन जली भी इसकी पुष्टी इंशक्तों में करते हैं के वल्यम सरूप प्रतिष्ठावा चितिशक्ती रती यह चितिशक्ती या दिव्य आनंद की बास्तविक जीवन है इसका अनुमोदन वेदान सूत्र में 1.1.12 इस प्रकार कहा गया है आनंदम्मयो भ्यासात यह चितिशक्ती ही योग का परम लक्ष्य है और भक्ती योग द्वारा इस सरेंथा से प्राप्ति किया जाता है भक्ती योग का विस्तरत परण साथे अध्या में किया जाएगा इस अध्या में वाल्यत योग पदति के अनुसार समाधिया दो प्रकार की होती है संप्राज्यात तथा असंप्रज्यात समाधियां जब मनुष्य विभिन दाशनिक शोधों के द्वारा दिव्य इस्थिति को प्राप्त होता है तो यह कहा जाता है कि उसे संप्रज्यात समाधी प्राप्त है संप्रग्या चमादी में संसारी आनंद में से कोई संबंद नहीं रहता क्योंकि इसमें मनुष्य इंद्रियों से प्राप्त होने वाले सभी प्रकार के सुखों से परे हो जाता है एक बार इस दिवी इस्तिती को प्राप्त कर लेने पर योगी कभी इससे दिखता नहीं है, जब तक योग इस इस्तिती को प्राप्त नहीं कर लेता है, तब तक वहां असफल रहता है। आजकल की तथाकतित योगा अभ्यास में वेवेन इंद्रिय सुक समिलित हैं, जो योग के सर्वता विपरीत हैं। योगी होकर यदि कोई मैथुन तथा मादिक द्रव्य सेवन में अनुरक्त होता है, तो यहां उपहासनक है। यहां तक कि जो योगी, योगी सिद्धियों के प्रति आकरशित रहते हैं, वे भी योग में आरूर्ट नहीं कहा जा सकते।। योगी जन, योग की आनुशंगिक वस्तुओं के प्रति आकर्षित होते हैं, तो उन्हें सिद्ध अवस्ता को प्राप्त हुआ नहीं कहा जा सकता। जैसा कि इस लोग में कहा गया है, अतह जो व्यक्ति आसनों के प्रदर्शन या सिद्धियों के चक्कर में रहते हैं, उन्हें या समस लेना चाहिए कि इस प्रकार से योग का मुख्य उद्देश यही समाप्त हो जाता है। भावित व्यक्ति अपने धार्म में इतना सुखी रहता है कि उसे किसी अन्य सुख की आकांक्षा नहीं रहती। इस दंब प्रदान योग में अठियो ध्यान योग तथा ज्यान योग का अभ्यास करते हुए अनीक अवरोध आ सकते किन्तु कर्म योग या भक्ति योग के पालन में ऐसी समस्या सामने नहीं आती। जब तक यह शरी रहता है तब तक शरीर की आवशकताओं आहर नित्राभाई तथा मैथुन के को पूरा करना होता है। किंदु जो व्यक्ति शुद्ध भक्ति योग में अत्वा कृष्ण भावनाम्रित में इस्तित्फ हो जाता है तो वह शरीर की आवशक्ताओं की पूर्ति करते समय इंद्रियों को उत्तेजित नहीं करता है। प्रतियुत वह गाटे के सोदे का सर्वतम उप्योग करके जेवन की नियोनतम आवशक्ताओं को सुईकार करता है और कृष्ण भावनाम्रित में देव्य सुख भोगता है। वह दुर्गतनाओं, रोगों, अभावों और यहां तक की अपने प्रिय जनों की मृत्यु जैसी आपत कालेन घर्तनाओं के प्रति भी नेरा पेख्ष रहता है। किंदु कृष्ण भावनाम्रित या भक्ति योग संबंदी अपने घर्मों को पोरा घर्ने में वहां सदेश अचेश्ट रहता है। दुर्गतनाओं उसे करतव या पत्से विश्लित नहीं कर पातीं जैसाखी। श्रीमत धर्बद कीता 2.14 में कहा गया। आगमा पाईनो अनित्याहा अस्तितिक्षस अभारत वह इन प्रासंगिक घटनाओं को सहता है क्योंकि वह या भली बांती जानता है कि ये घटनाओं ऐसे ही आती जाती रहती हैं और इन से उसके कर्तव्य पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता इस प्रकार वह योग अभ्यास में परम सिध्धी प्राप्त करता है। फ्रील प्रभवपाज की चैहो इस आध्यात में ज्यान को समझने के लिए गुरु और गहरंग से प्रुपा की याचना करते हुए मंगला चरन करेंगे ताकि हम जो अध्यन कर रहे हैं उसका पूरा पूरा लाव प्राप्त हो सके जो की है कृष्ण प्रेम की प्राप्ति ओम नमो भगवति वासु दिवाया ओम नमो भगवति वासु दिवाया ओम नमो भगवति वासु दिवाया ओम अख्यान तिमरंदस्या ज्ञान जना शलाकया चक्षुरोन मिलितं मेना तस्मय श्वी गुरुवेना महा श्वी चैतन्या मनो भेष्टं स्थापितं येना भूतले स्वयम रूपह कदामःयं धदाति स्वपदांतिकं वन्दे अहं श्वी गुरुवन श्वी उत्पत कमलं स्वी गुरुन वैष्णवाष्या श्वी रूपं साग्रिजातं सहकलरकुनातं वीतं तंस जीवं सात्वैतं सावतोतं परिजन सहितं क्रिष्ण चैतन्यदेवं स्वी राधा केश्र भादा सहागल लालिता श्री विशाखान वितंस्त ए क्रिष्ण करणा सिंधु दीन बंधु जगत्पति गुपेश गुपीका कांता श्राधा कांत नमोस्तते तक्तकांचनम का रंगे श्राधे विंदावने शरी रिष्ण भानो सुत्देवी प्रमामी हरी प्रिये वंच्या कल्पतरो भ्यास्या क्रिपासें धुब्याए वच्या पतीतनां पावनेभ्यो वैष्ण वेभ्यो नमो नमहा जैस्री कृष्ण चैतन्या प्रभुनित्यनन्दा श्री अत्वाइतं गदाधारं श्रीवासदीका अरभक्तमिंदा हरी कृष्ण हरी कृष्ण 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 हरी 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 रामा हरी रामा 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 हरी हरी श्री मन्धाक्वत कितामा अत्यकी चैहो मुकं कुरूतु वाचालं पंगं लंगयतिकिरं इन चार श्लोक में भगवान ने असली यश्की परिभाशा दे है यानि सर्वच आनन्द जो तरह से प्राप्त किया राता है योग अभ्यास से उसके विश्य में बताया है कि वो सर्वच आनन्द क्या है जो कि योग अभ्यास के द्वारा हमें गेन करना है या प्राप्त करना है भगवान कहते हैं यत्रो परमती चित्तम यानि कि पहले भगवान ने क्या कहा एटीन में भगवान में कहा यादावी दियतम्षित्तम आत्मन आत्मन्ये cumpl कहा में भ्योन ने क्या आधावी दियतम्षित्ति यानि कि जब योगाप्यास के दौरा अपने मानसिक जितने भी कार्या का लाप हैं उनको वश्मेj कर लेता है और आधिहात्मक में इस्थित हो जाता है यानि कि उस टाइम पर वो क्या करता है मन्य देवावत इस्टते चित को जो चित्त की बहुतिक जो इच्छाएं हैं वो सब निस्प्रेहाहा समस्थ इच्छाओं को सर्वकामें जो भी कामना हैं उनको छोड़ देता है, त्याग देता है और चित्त की बृत्तियों को अपने मानसिक कार्य कलापों को वश्मे करता है और जब उसके मन में कोई इच्छा नहीं रहती है मन के लिए वायू क्या है? इच्छा है और इच्छा है नहीं है तो फिर योगी इस्थिर हो जाता है, ध्यान में सदे इस्थिर हो जाता है, और इस टाइम पर जब इस्थिर हो जाता है, तो भगवान कहते हैं, यत्रो परमते चित्तम, यानि चित्त जो है, वो कार्य करना बंद कर देता है, अब इसका मतलब यह नहीं कि वो चेतना शुन्य ह जाता है इसका मतलब यह नहीं है कि वो मर जाता है देखो यहां पर भागवान क्या कहते है यत्रो परमती चित्तम निरुद्धम योग से वया यानि जिस अवस्था में परमती डिव्य सुप की अनुबोती के कारण बंद हो जाती है अब क्योंकि उसको भावतिक चीज की कोई अनन्द की फीलिंग्स नहीं है जैसे योगी जन जाते हैं हमाले में जाते हैं और वो योग अभ्यास कर रहे होते हैं इतनी कई महीनों तक सानों तक वो भगवान के नाम का जब कर रहे होते हैं और ना मलब खा रहे हैं, ना पी रहे हैं, उनको शरीर की सुद्ध नहीं है, और वो continuous ध्यान में लगे हुए, आनन्द ले रहे हैं, आनन्द नहीं आता तो फिर बेटे के से इतने तहम समादी में, आनन्द उन्हें प्राप्त हो रहा है, परंतु वो भावतिक इंद्रियों के द्वारा आनन्द लेना बंद हो जाता है, उनको यानि यत्रो परमते चित्तम निरुद्धम योग सेवता, तो दिव्यत सुख की अनुबुती के कारण भावतिक सुख जो है, वो बंद हो जाता है, फिर भावतिक चित्तम, यानि मानसुख जो गरती विद्या हैं, सोच जो बहुतिक पदार्त है ना निरुद्धम का मतब होता है बहुतिक जितनी भी वस्तुएं हैं उनसे वो निवरित हो जाता है और कैसे निवरित हो जाता है योग सेवया यानि योग अभ्याज के द्वारा उसका चित जो है वो आध्यात्म में इस्तित हो जाता है बहुतिक बिद्या जो है वो बंद हो जाती है और बहुतिक पदार्त से उसके आसकती विलकुल खत्मों हो जाती है और इससे यत्री चैवात्वात्वनाथ्मानम पश्यन आत्मनी तुश्यति फिर जब इस स्टेज पर जब आता है कि बहुतिक वस्तुओं की बारे में सोचता नहीं है बहुत एक वस्तों में उसका कोई आकशन रहता नहीं है, योग अभ्यास के द्वारा चित्वरत्ती जो है परमते वो उपर दिवियता में इस्तित हो जाती है, फिर क्या होता है, यत्रचैवात मना आत्माना, फिर अपने आत्मा में पश्यन आत्मनी तुष्यती, दब ये दो आत्मा लखे हो न, आत्मा के अंदर परमात्म, पश्यन मना देखता है, आत्मनी तुष्यती, परमात्मा का दर्शन करता है और उससे इतना संतुष्ट हो जाता है, यानि अब कैसे, क्योंकि योग अभ्यास के द्वारा उसका मन इतना शुद्ध हो जाता है, तो मन, शुद पुल समाप्त हो जाता है तो यह जो शुद्ध आवस्ता है तो श्रीला प्रभुपाजी बोलते हैं हम वंने जैसे अभी ताथ पर्यें में पढ़ा कि इस कल्यूक में जैसे कि छेतन्य महाप्रभु ने बता है जो फॉर्स्ट इनद पेरेग्राफ में जो बता है लास्ट में क यहां पर योग अभ्यास के द्वारा मंन को अमार्जन किया है यानि कि उसको मन को इतना शुद्ध किया है कि मन के अंदर ज्यत्र चाईवात्मनापानम पश्यन आत्मनी तुष्यति वो आत्मा के अंदर परमात्मा को देखकर इतना तुश्यंति का मतलब बहुत ज्यादा संतुष्ट हो जाता है और वही अवस्ता के बारे में चैतने महाप्रभू क्या कहते हैं के मन रूपी मलिन दर्पन को महार्जन करके शुद्ध करके भव महादावादी निर्वापन के बहुत जितने भी क्लेश हैं बहुत जितनी भी अगनी है उसको शान्त हो जाता है तो और श्रीला प्रभूपादी ने आगे बताया कि श्रीमत भागवतम में 2.10.6 में इसे कहते का आ गया मुक्ति हित्वा अन्यता रुपे स्वरुपेन व्यावस्तिता कि वास्तव में मुक्ति का क्या मत्तब होता है कि आप अपने भावतिक शरीर को त्याग कर अपने वास्तविक शरीर में इस्तित हो जाओ यानि कि यहां पर यह बताया जाता है कि आनंद लेना है आनंद लेना जीव आत्मा का सर्वुत्तम अधिकार है लेकिन आनंद जीव अभी किसे ले रहा है इन भौतिक इंद्रियों की द्वारा अब हम सोचते हैं इंद्रियां संतुष्ट हो रही हैं जैसे अगर हम आँखों स कुछ देख रहे हैं तो इसा लगता है कि यह शरीर संतुष्ट हो रहा है इस शरीर के माध्यम से आत्मा संतुष्ट हुने का प्रयास कर रही है जैसे अभी कोई यहाँ पर व्यक्ति किसी के साथ संबोग करके संतुष्ट होने का प्रिहास कर रहा है, लेकिन उसी समय उस व्यक्ति की मृत्य हो जाती है, पर उसकी शरीर की इंद्रियां तो सारी रहती है, उसकी आँखें भी है, कार्णी भी है, उसकी त्वच्रा है, सारी अब वो कोई आनंद नहीं ले पाया है, अब कोई भी उसके लिए आनंद, ना खाद्यपदार्थ का कोई आनंद है और ना ही कोई और किसी किसम का आनंद नहीं ले सकता, क्यों? क्योंकि जिस के जो वास्तरिक आनंद लेने वाला था, वो निकल गया, अब खाली वो शरीर रह इसका मतलब होता है कि यदि शरीर के द्वारा भी हम आनंद ले रहे हैं, तो यह शरीर का आनंद नहीं होता है, आनंद वास्तव में आत्मा को चाहिए, और आत्मा क्योंकि अभी बहुत तेक शरीर के अंदर जखड़ी होई है, तो सोचती है कि यह आनंद मुझे इस बहुत त शरीर की द्वारा इस तरह से तापत होना है अब जिस तरह से जिस जीव की जितनी चेतना विक्सित होती है उसका आनंद उतना ही बढ़ा होता है इस बाद को समझने का प्रयास करेंगे जैसे अब जिस तरह का आपको शरीर मिला होगा आपका आनंद उसी हिसाब से होगा जैसे अगर आपको व्रिक्ष का शरीर मिलाओगा तो व्रिक्ष भी अपने हिसाब से आनंदित होते हैं जैसे सूरिय प्रकाश को ग्राण करते हैं, वायू को ग्राण करते हैं या सरदिया होती हैं तो फिर उस टाइम पर गर्मी को सूरिय से ग्राण करते हैं और अगर कोई विरिक्ष की भाशा में विरिक्ष से पूछे तो क्या मोलेगा हाँ मैं बहुत आनंदित हूँ। क्योंकि उसकी चेतना इतनी ही विक्षित है कि उसको इससे बड़ा वाला आनंद खबर नहीं है ना। जब खबर पड़ेगी तो सुचेगा ना कि इन वाला आनंद काम है लेकिन क्योंकि उसकी आनंद की चेतना सीमित है तो फिर वो उससे को आनंद समझता है। उसके बाद अगर हम पशु पर आये पशु जीवन जिसे होता है तो अब सुवर जो है उसका आंंद उसकी चेतना इतनी है कि वो मल्क आकर इतना संतुष्ट होता है। वो सोचता है कि देखो कितना आनंदित हो में लेकिन हम क्योंके मनुष्य हैं तो हम देखेंगे हम बुलेंगे देखो सुवर का कितना गंदा जीवन होता है वो विश्टा काता है क्योंकि हम जो मनुष्य हैं तो हमारी सेतना बहुत अत्यदिक उपर है अब सिर्फ हमारी भौत परन्तों भावतिक चितना से दिव्य चितना तक जाना है अब क्योंकि हम उसी यह जो वास्तव में अभी जीवन में जिस तरह जी रहे हैं तो हम भावतिक इंद्रियों की द्वारा वही सुख राप्त करना जाते हैं आहार निद्रा बाई मैथुन अब लेकिन श्लाप जाहें टब तक शरीर की आवश्कता है आहार निद्रा बाई मैथुन को पूरा करना होता है अब भावाते शरीर एये तो उसको खाना हो शरीर है तो उसको सोना भी साहीं शरीर है और उसको बचाहिए और इस तरह से किन्टु व्यक्ति शुट्ष्ष्भ Premiere क्रिश्ण 1.2.10 में हमने पढ़ा था, अगर इच्छा हैं, तो फिर्म इस लिए के शरीर की आवश्रक्ता हैं, तो उस शरीर की आवश्रक्ताओं को पूरा करने के लिए अधीक नहीं, उसके लिए उत्ते जित नहीं होना है, इसे इसलिए प्रभपाजी कहते हैं, making the best use of bad bargain, बले ही शरीर कितना ही अवगणों से बरा हुआ है, कितना ही खराब उसके अंदर इच्छा है हो, लेकिन फिर भी इसी के द्वारा तो हमें भगवान के तक पहुंचने का माध्यम यही शरीर हमें मिला है, अब यह शरीर हमें मिला है, तो इसी शरीर के द्वारा ही हमें भगवत प्राप्ति करनी है, तो जिस प्रकार योगी जन क्या करते हैं, यत्रो परमते शिस्तम निरुधम योग से वया, फिर वो क्या करते हैं, बहुत तिक वस्तूं से अपने शित का आकरशन बिलकुल खतम, बहुत तिक इस्तर पर उनका विचार बिलकुल बंद हो जाता है, और आध्यात्मिक इस्तर पर, क्योंकि मन शुद्ध हो जाता है, तो क्या होता है, यत्रचेवात्मनात्मानम पश्यनात्मनी तुष्यति, वे शुद्र रिदै से शुद्धात्मा परमात्मा का दर्शन करती है, और वे संतुष्ट हो जाती है और उस समें जो उनको सुख प्राप्त होता है यहनी कि अब असली सुख के विश्णे में सरवोच आनन, इस संसार में सब कोई आनन्द प्राप्त करता है जैसे अभी हम बात कर रहे थे लेकिन हर कोई के आनन्द को प्राप्त करने के लिए सेतना सीमत है, विरिक्षों का आनन्द अलग होता है, पश्यों का आनन्द अलग होता है, लेकिन यह समझने का प्रियास करना है, कि यह जो शरीर हमें मिला है, वो शरीर तो केवल माध्यम है, वास्तों में हम आत्मा है, तो फिर आत्मा का आनन्द प्राप्त करने का प्रियास है, तो सुवर को पता ही नहीं है कि विष्टा से भी अधिक कोई अना भोग होता है जिसको खाकर हम संतोष्ट हो सकते हैं उसकी चेतना इतनी विक्सित है लेकिन मनुष्य का जन्म ऐसा है कि भगवान ने उसे यह शास्त्र दिये हैं जिसके द्वारा मनुष्य यह जान सकता है कि वास अब सुखम आतियंतिकम का मतलब होता है कि ये परम सुख है वो ये भौतिक अभी देखो यहां पर लिखा यतत्त बुद्धी ग्राहियम वो फिर आपकी जब बुद्धी बहुत ज्यादा विक्सित हो जाएगी ना उसके ज्यादा ग्राहिया है बुद्धी के द्वारा आप उसको ग्राण करते हो अब अती इंद्रिया अब इंद्रियों के द्वारा आप उसको ग्राण नहीं करते हो वास्तों में हम जब तक इंद्रियों के द्वारा सुख को ग्राण करने का प्रयास करते हैं तो वो बहुतिक सुख होता है क्योंकि वो मुझे आनंद नहीं देगा अभी बुद्धी इतनी विक्सित हो जाती है बागवान बताते हैं 7.19 में बहुनाम जन्मा नामन ते ज्ञानवान माम प्रपद्यते जो वास्तों में ज्ञानी हो जाता है वो मुझे प्रपद्यते मेरी शरह में वही आ सकता है वास्तों में जब तक ज्ञान विक्सित नहीं होता तब तक वो आतियंतिकम सुखम ये जो भगवान बता ने जिस सुख के विश्रें में ये सुख आतीयन तिक शुद ग्यान की दुवारा प्राप्ट होता है और अती इंद्री ये इंद्रियों से बिलकुल परे होता है, इंद्रियों से इस सुख का कोई सरोकार ही नहीं होता है, क्योंकि जब जीव सोचता है कि ये सुख जो है वो मैं इंद्रियत हुई नहीं मैं आत्मा हूँ तो फिर यहाँ पर एक बात फिर भी समझने की है कि वास्तव में वो सुख लिया जा रहा है कौन सी इंद्रियों से जो हमारा वास्तविक स्वरूप है जिसके बारे में हम पहले चर्चा करह किए कि मुप्ति हित्व अन्यत हारूपे स्वरूम्य नव्याभस्तनayा, इसका मतलब है कि हमारा एक वास्तविक स्वरूप है जो बुद्धी की द्वारा हमें पता चलेगा जब दिव्य ज्ञान प्राप्त हो जाएगा, तब हमें ये पता चलेगा कि हमारा एक व जानते हैं बुद्धी से कि वास्तव सुक्य वास्तविक शरीर मेरा नहीं है यह तो यह रचेश आएगा और मुझे आगे जाना है तो जो आगे जाऊंगा तो मेरा वास्तविक स्वरुप जब मुझे मिलेगा तब उसके द्वारा में जो सुक् प्राप्ट करोंगा वो रियल सुख होगा तो जिस तरह से इसको हम इस उधारन से समझ सकते हैं समझने का प्रियास करेंगे कि जिससे एक कार ड्राइवर कार ड्राइव कर रहा होता है और उस कार में विन्ड स्क्रीन लगी होती है जिससे वो देखता है कि क्या गाड़ी आ रही है पीछे या वो क्यों मनद वो उससे देख क्यों सकड़ा है क्योंकि उसकी अपनी आंके हैं यही तरह से हमारी आत्मा को यह शरीर दिया गया है कि शरीर से आप अनुभव करों लेकि इस लिए क्योंकि आपका वास्तविक एक शरीर है एक स्वरूप है जिसे हमने 2.10 में अभी भागवतम 2.10.6 में अभी पड़ा मुक्ति हित्वा अन्यतारूपे स्वरूपेन व्यवस्तिता तो जब जीव उस्वरूप में व्यवस्तित होता है तो वास्तविक आनंद को प्राप्त करता है और वो सुख केसा होता है उसके विश लेकिन बहुत ही सुन्दर भागवान या बरवता रहे है वेति यत्रन चायवायम इस्तितश्चलती तत्वतह वेति यत्रन चायवायम जब एसा सुख प्राप्त हो जाता है जब वह सुखम आत्यंतिकम ये जो इंद्रियों के द्वारा नहीं बुद्धी से जो सुख आत्य कि वह स्थिर्च से कभी हटें यह रहला है कि और कि और किसी चीज जी बहुतिक वस्तु की ऑर आकर स्थफित नई होता है यानि कि फिर उसको कोई भाउतिक वस्तु अपनी और आकर्शन करी नहीं सकती, यहां परशिला प्रभुपाजी ने बताया कि अब जो भाउतिक आजकल के जो योगी होते हैं, वो तो इंद्री सुख में इतना ज्यादा माईथून सुख और मादक द्रव्य सेवन में अनुरक होते हैं, तो यह तो उपहास जनक है, क्योंकि वो जो आनंद की बाद, जिसको यहां पर मलवान बता रहे हैं, कि ऐसा सुख उसे प्राप्त होता है, यत्र चैवात्मना आत्मानम तुश्यंति, पश्यन आत्मनी तुश्यति, सुखम आतियं तिकम यत्तत, बुद्दिर ग्र का तथा कथित, जो योग का अनुष्ठान करते हैं, और फिर योग सिद्धियों की और आकर्षित हो जाते हैं, तो शीलब रोपाजी बोलते हैं, यह सब वास्तविक योग का लक्ष नहीं है, तो फिर अब यहां पर एक प्रश्ण उठता है, कि जब ऐसा सुख अगर प्रा उनकी और आकर्षित नहीं होते हैं, लेकिन ऐसा सुख अगर वास्तविक सुख किसी को प्राप्त हो जाता है, तो उसका सुबूत क्या है, क्या सुबूत है, तो भगवान यहां पर दो सुबूत दे रहे हैं, नीशे जो भगवान लिखा है, 22 श्लोग में बहुत ही सुन्द है, भगवान कहेते हैं, यम लगद्वा चापरम लाभं मन्यते न अतिकं तत्वता, यम लगद्वा एसा सुख पाकर चापरम लाभं इस से उपर कोई सुख सोच cannot it, कि इस से ज्याद़्दा हो सकता है, अब इस अंसार में क्या होता है, जितना भी आप प्राप्तृ करते हो जितना भी आप राप्त करते हो, जैसे कोई व्यक्ति सोचे कि मैं चाहता हूँ कि मैं अपने रिष्टेदारों में सबसे ज़्यादा अमीर बनो, तो वो अमीर बन जाता है, फिर सोचता है कि मैं इतनी मेनद करूँगा कि शहर में सबसे ज़्यादा अमीर बनो, तो वो और भी 스폐व रभी अगर प्राप्त हो जाएगा ना तो आप कभी यह नहीं सोचोंगे कि इस पहुत थे सरा कि इत लिए अगर कोई भाव ठीक बड़ा बन जैते हैं तो आप सब्सक्राइब उसका पर बोलते हैं मैं और भी बड़ा बनन और एसे करके एक समय आता है कि वो तो फिर heroine बनना छोड़ देती है, फिर दूसरी heroine आती है, उसका record तोड़ देती है, फिर जिसे एक बहुत तिक करकेटर होता है, करकेटर बहुत सारे runs बनाता है, बहुत सारा अपना बनाता है value, और फिर उसको बनाने के बाद जब रिटार हो जाता है, तब भी उससे डर रहता है कि मुझसे आगे कोई नहीं निकल जाए, लेकिन अगर उससे आगे जाए, आगे निकल जाते है, फिर क्या होता है, फिर उसको इसा लगता है, अगर कोई आगे निकल जाता है, तो इससे लगता है, पहले उसको इसा लगता है कि मैं आस्मान में उड़ा हूँ, और उर्ते उर्ते कोई उसके परकार देता है, शिर्गता हो, यानि बहुतीक स्वज़त में कोई भी स्टेज प्राप्त हो जाए, आपको बड़ी से बड़ा हीरो बना दिया जाए, बड़ी से बड़ा किर्किटर बना जाए, बड़ी से बड़ा संपत्ती प्राप्त हो जाए, परन्तु कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आपको ऐसा लगे इस से बढ़ कर और कोई सुख नहीं है लेकिन भगवत प्राप्ति या वास्तविक इंद्रियों की द्वारा जो हम भगवान की प्राप्ति करके जो सुख का अनुबहु करते हैं उसको प्राप्त करके क्या लगता है यम लगध्वा चापरम लावम इससे उपर कोई लब हो इनी सकता एक तो यह सबूत हो गया कि वो किसी भी सुख को इससे बाढ़कर नहीं मानता लेकिन यह काफी नहीं है वास्तविक्ता क्या है वो आगे वनले लाइन में बागवान कहते है यस मिन्स थे तो न दुखे न गुणापी विचाल यते यानि कि इस सुख को प्राप्त करके यस मिन्स थो न दुखे न गुणापी विचाल यते जब इस सुख को प्राप्त हो जाता है जीव तो फिर बड़े से बड़ा दुख भी यदि उसके जीवन में आ जाता है उसको यदि इस अंसार में प्राप्त हो जाता है, तो उसमें विचलित नहीं होता है। बागवान के साथ अपने संबंद को जोड़कर इतना संतुष्ट था कि वो क्या सुचता है कि बागवान ने इसमें भी मेरे उपर करपा की, वरना पांच वर्ष का बच्चा, वो उसका और कोई नहीं है, उसका ख्याल रखने वाला, उसको प्रेम करने वाला, उसको बोजन द नहीं है, तो वो क्या सुचेगा, कि मेरे साथ भगवान ने इस कि हमें तो भगवान की बत्ती कर रहा था, भगवान को सोचना चाहिए था, कि पांस साथ बच्चे का ख्याल को नकिएगा, एक माही थी तो उससे वो भी ले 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 लेकिन यहां पर यह जो उस दिव्य स्टे कि गुणापी विचालेत, बड़े से बड़ा दुख भी यदि उसके पास आ जाता है, श्रप प्रभपाजी केते हैं, वह दुर्गटनाओं, रोगों, अबावों यहां तक कि अपने प्रिये जनों के मृत्यू जैसी आपत काली गटनाओं के प्रतिवी निरापेख्ष रह मैं यह दुर्गटनाओं उसे कर्तव यह पत्से विचलित नहीं कर सकते, जैसे बागवाने पहले बताया कि इस जो है तत्वा वेति यत्रन चायवायम स्थित श्यलति तत्वाता है, वो अपने पत्से ब्रहमित नहीं होता है, कोई भी चाहिए समझ से आचा है, वो कभी भी अपने पत से विपत नहीं होता है, अपनी भक्ति को नहीं चोड़ता है, क्योंकि उसको दिव्य आनंद आ गया है, उसको पता चल गया है, कि मैं यह शरीज नहीं हूँ, और मेरी आत्मा को संतुष्टी केवल भगवत भक्ति से प्रापत होगी, तो यह जो बहुत तिक जैस जब तक हम इंद्रिये ही अपने आपको समझते रहते हैं, जब तक हम देहातना बुद्धी में होते हैं, तब ही तक वो हमें सपर्श करती हैं, और आगमा पाईनो अनित्या तांस्तितिक स्वभारता, क्योंकि वो तो आते जाते हैं सर्दी गर्मी की तरह, तो उसे तो हमें बरदाश करना है, ऐसा नहीं कि दुख में इतना ज्यादा दुखी हो जाए कि फिर अपने वास्तविक धर्मी यानि कृष्ण भक्ति को छोड़ दे, तो यहां पर भगवान बता रहें, यह अस्मिन स्तोन दुख केना गुरापी न विचाले पे, वास्तों में भक्तों, यह इस अधा संसार दुखों का घर है, इसको दुखों का समुद्र कहा जाता है, लेकिन जब भगवान की बक्ति प्राप्त हो जाती है, भगवान के चरण कमरों का आश्रे प्राप्त हो जाता है, तो भगवतम में एक अत्धियंधी सुन्दश लुक आता है, 10.14, 158 में कहा गय समाशिताई पदपल्ल वप्लवं महत्पदं पुन्य यशो मुरारे भवां बुद्धि वत्सपदं परंपदं पदंपदं यत्विपदान तेशां। समाशिताई पदपल्ल वप्लवं महत्पदं पुन्य यशो मुरारे के जिसने भगवान के शिचरनों रुपी नाव को गुरान कर दिया है। वत्सपदं ये बहुत बड़ा समुद्र है। दुखों का बहुत बड़ा कहरा समुद्र है। लेकिन जब ये दुखों वाला समुद्र भी कैसा होता है। वत्सपदम, वत्स केसा होता है? जैसे गाय का छोटा सा बच्चा होता है वो अगर दरिया के किनारे पर चलता है तो फिर क्या होता है? उसके जो पाउं का खुर है उसके उसे एक खड़ा बन जाता है और उसमें भी पानी भर जाता है अब वो इतना छोटा सा गाय का बच्चा है उसके खुर में भरा हुआ पानी को लांगना कितना मुश्किल है कोई भी मुश्किल नहीं कोई भी आराम से उसको लांग सकता है तो बवाम बुद्धिर वत्स पदम परम पदम हालांकि ये संसा जो है वो बहुत गहरा दुखों का समुद्र है लेकिन यदि आप भगवान की चरण कमलों की नाव को ग्रान करते हो तो ये पूरा बहुत साग है एक चोटे से वत्स के खुर में भरे हुए पानी की तरह है पदम पदम यत विपदाम नतेशाम फिर उसके लिए ये जो बहुत सारी विपदाएं है पदम पदम यत विपदाम सर्वत्र दुखं पशेत ये सारे दुख उसके लिए नहीं है जिसने भगवान के चरण कमल रुपी नाव को ग्रान करनी है पदम पदम यत विपदाम नतेशाम उसके लिए कोई दुख नहीं क्योंकि उसको वास्तविक आनंद जिसके लिए बताएं या सुक दिआत्रन चायवातरम इस्ततक शडती तट्वत्या और जब वो शुक उसको प्राप्त हो जाता है और करें बहुत कभी अपने पति से डग्मा काता नहीं है। परम लाभम बन्यति नादिकम तत्वा उसको वो सुख प्राप्त होने के बाद उसको कोई भी सांसारिक सुख मनद दूसरा कोई सुख सुख लगता ही नहीं है क्योंकि भावतिक इंद्रियों से वो पहले सही जैसे हमने पड़ा यत्रो परमते चित्तम निरुद्धम योगा स क्योंकि वो चेत्ना जो है उसकी भावतिक इंद्रियों से बहुत ऊपर चली करी है और यत्र जैवात्मना अत्मारम पश्यत्यात्मन नितुष्यति वहां पर वो भगवान का दर्शन करके भगवान के साथ अपने संबंद को जोड़कर इतना ज्यादा संफिट हो जाता है क यासमें स्थोर न दुखे न गुणापी विचारत फिर उस सुख में सुख को प्राप्त करके उसे कोई भी दुख उसको विच्रित नहीं कर सकता और अंतिम लाइन में भगवान ने अक्तियांदी सुन्दर बात बता आई है तम विध्यार दुखसाईयोकार वियोगम योगसांगितम तम विध्यार वो किस तरह से मिले किसे उसको प्राप्त किया जाए तो भगवान बताते हैं तम विध्यार उसको जानो दुखसाईयोगा दुखसाईयोग मतलब बहुतिक संसार से उत्मन दुख वियोग इसका मतल जितना भी दुख है वो हमें क्यों महसूस होता है क्योंकि हम अपने आपको इंद्रिय समझते हैं इंद्रिय जब तक हम अपने आपको समझते रहेंगे जब तक दिहात्म बुद्धी में होंगे तब तक हमें इस संसार का बाउतिक दुख क्लेश महसूस होगा तो तमवेद्या दुख संयोगा अब उस दुख से जो हमने संयोग कर लिया है अपनी इंद्रियों के दारा उसको क्या करना है वियोगम उसके साथ वियोग करना है और वियोग के द्वारा वियोग कैसे करेंगे योगसांगितम योगसांगितम मलब वास्तविक योग प्राप यानि बहुतिक जगत में दुख से जो संयोग हो गया है अब योग के द्वारा उस दुख से वियोग करना है यह कैसे हैं शिर्ण प्रभपाजी बोलते हैं The Soul Has Got Married to Matter and Yoga Means To Dihad The Soul For Matter यानि आत्मा का भातिक शरीर से जो बंदन जुड गया है जिसके द्वारा आत्मा इस भातिक शरीर के द्वारा दुखी होती है उस बंदन को अब तोड़ देना है योग करना है भगवान के साथ और जब भगवान के साथ दिव्य योग हो जाता है पशन आत्मनी तुष्यती जो भगवान का धर्शन हो जाता है तो आत्मा संतुष्ट हो जाती है और यह होगा कैसे इस कुछला प्रोपाजीने पपट में बिल्कुल पहले बता है कि योगा अभ्यास से मनुष्य भावतिक धारणाउं से करमेश्य विरक्त हो जाता है यानि कि अब जब योगा अभ्यास के आएस्ट स्टेच पर जाते हो वैसे क्या होता है दीरे दीरे आप बहुतिक धारणा यह जो भी हमारा बहुतिक शरीर है बहुतिक इंद्रिया है उससे विरक्त हो जाते है और यह योग का प्रमुक लक्षन है उसकी योग की बेस्ट क्वैलिट क्या है कि जैसे जैसे आप योग में आगे जाते जाओगे आप बहुतिक धारणा से उपर उपते जाओगे इसके बाद वह समाधी में इस्तित हो जाता है जिसका अर्थिया होता है कि दिव्यमन तता बुद्धी के द्वारा योगी अपने आपको परमात्मा समझने का ब्र करता है अपने आपको परमात्मा नहीं समझता और शुल्य प्रभवपाज ने सेकें लास्ट परेग्राफ में बहुत ही सुन्दर बात बता है कि इस यूग में योग की सर्मुत्तम बदती कृष्ण भावना में नहीं है जो निराशा उत्पन करने वाली नहीं है एक कृष्ण भावित्व्यक्ति अपने धार्म में इतना सुखी रहता है कि उसे किसी अन्य सुख की आकांक्षन नहीं रहती यानिके जो ये भगवान ने बात बता ही है उसके उपर पूरा-पूरा उतरता है इस यूग में यदि कोई तो वो कृष्ण भागवान ने क्या बताया जुख जैनात्मनी तुष्यति और अपने रिदे में भगवान का दर्शन करके संतुष्ट हो जाता है जैसे चेतनियमा प्रभू ने बताया चेतो दर्बणमा अर्जनम ठीके और रिदे के अंदर भगवान के साथ संबंद जोड़ना उसके बाद सुखम आतियंतिकम्यतत बुद् बुद्धिक सुख प्राप्त होता है वेत्र यत्र नचाहिए वायां इससे तर्शलती तत्वत्ता और इस सुखको प्राप्त करके वो कभी भी अपने पर से विच्वित होने के विच्वित में नहीं सोचता है यम लद्धा चाप अरम लावम मन्यति नादिकम्तता जो शु त्वार दोख निम्हें उपर कितने सारे दुख नाकुर को कितने कोड़ों से मारा गया अ कितनी सारे कष्टुila, लेकिन वह कैसी भी दुखो दुख मानते ही नहीं थे, क्रिशन सदेव, अवेश्यरक्षिभेक्षन, जिब घृष्न के उपर अविश्वास हुता है, जैसे छोटा क्योंकि उसे यकीन होता है कि मेरा पिता मेरा कभी भी बुरा नहीं करेगा, वो बचा लेगा, समाल लेगा। उसी तरह बक्त को अपने भगवान के उपर इतना विश्वास होता है कि बले मुझे कितना ही दुखों के समुद्र में मैं गिर जाओंगा लेकिन मेरा तुष्ण मेरा हाथ कपी नहीं चोड़ेगा तो यसमिन स्थो न दुखी न गुणा पी न विचालेट बड़े से बड़े सुखों का वियोग कर देता है और भगवान के साथ अपना योग जोड़ देता तुष्ण प्रहुपाजी बोलते हैं इस योग में सर्वत्तम पदती कृष्ण भावना मृत है जो निराशा उत्पन करने वाले नहीं है एक कृष्ण भावना भावित व्यक्ति अपने धर्म में इतना सुखी रहता है कि उसे किसी अन्य सुख की आकांक्षा नहीं रह जाती इस दंब प्रदान योग में हट योग ध्यान योग तथा ज्यान योग का अभ्यास करते हुए अनेक अवरोन आ सकते हैं किन्तु कर्म योग या भगती योग के पालंग में ऐसी समस्या नही है कि वटृति से ही आपको वहां सब राप्तों जाएगा जो कि भगवान यहाँ पर कए रहे हैं और आगे भगवान इस ध्यान योग से अगे heck रहें हैं और हम भग्तियों की महिमा की विश्रे में अधिक पढ़ेंगे वास्तों में बग तो हम इस कहलियों में आया हैं और सर्व प्रतम हमें क्या करना है गुरु और गरंग को प्रसंद करने के लिए अधिक से अधिक भगवान के पवित्र नाम का जब करना है कीर्टन करना है भगवान के इन अनमोल शक्तों को श्रवन करना है श्रीमत भगवत की ता को श्रवन करना है श्रीमत भगवतम में भग जब यही करना है तो इतना सब पढ़ने की क्या जूरत है एंड तो यही है लेकिन जब आपको पता चलेगा कि मैं एंड तक पहुंच गया हूँ फिर उस एंड को अनुगहों करने का या फिर महसूस जब होगा कि मुझे जो प्राप्त हुआ है वो कितना कि प्रेश्चेज है वही सबसे अंतिम लक्ष है और आपको एसा लगेगा कि इस से अधिकर कुछ भी नहीं है। और मेरा कृष्ण कितना कृपाल हुए, मेरे गुरु महलाज कितने कृपाल हुए, कि मुझे सबसे बड़ी हाइस्ट वस्तु प्रदान की है, मैं इस योग्य नहीं हूँ, जब हमें यह एहसास होता है ना, एक एक श्लोप के बाद, फिर हम और भी अधिक प्यास करते हैं, आज सब मेरे लिए प्रातना जरूर कीजेगा, कि मैं अपनी सादना अच्छी कर सको, ताकि आज सब जब सुनो, तो उस पर अर्श हो, आज सब के बहुत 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 बन्यवार तरेश्ट,